अस्सलाम स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? तो मेरे बेटे आज हम टेंथ क्लास का अपना एक नया चैप्टर Current Electricity स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपका ध्यान बोर्ड पे होना चाहिए। By the way Current Electricity, मेरी जान जरा गौर कीजिएगा, Current Electricity इससे पहले वाले चैप्टर में आपने पढ़ा the study of charges at rest. आज हम पढ़ेंगे मेरा बेटा the study of charges in motion, the study of charges in motion. आ मेरी जान, study of charges in motion, मैं सिंपली ये भी लिख सकता हूं द ब्रांच ऑफ फिजिक्स या the branch in which we study charges in motion, उस ब्रांच ऑफ फिजिक्स को नाम देते हैं Current Electricity का। उस ब्रांच ऑफ फिजिक्स को हम क्या नाम देते हैं मेरा बेटा? Current Electricity का। अब मेरी जान सबसे पहले यहां पे हमारे पास टॉपिक आता है what is electric current. Current किसे कहते हैं? मेरा बेटा जरा गौर से और ध्यान से बात सुन लेना, मैं बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट करूंगा। हमारे पास जब भी करंट की बात की जाती है तो हमें हमेशा कंडक्टर और इंसुलेटर भी बताए जाते हैं, मेटल्स भी बताए जाते हैं। हम अपनी डेली लाइफ में भी ये ऑब्जर्वेशन रखते हैं कि फोम में, पेपर में, इस तरह की चीज़ों में करंट नहीं होता। उसकी रीज़न क्या है वो भी डिस्कस होगी। बैटरी के अंदर, केमिकल्स के अंदर चार्जेस फ्लो कर सकते हैं, क्यों करते हैं उसकी बात भी करेंगे। मेरा बेटा सबसे पहले पढ़ना तो ओम्स लॉ चाहिए, लेकिन फिर भी मेरा बेटा आप ये सपोज करें and you have a metal. Metal की खूबसूरती ये होती है कि इस मेटल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। Everything is made up of or composed of small particles that is called atoms, and atom have subatomic particles, electron, protons and neutrons. Electron पे नेगेटिव चार्ज है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है। इन्हीं चार्जेस की रेस्ट में स्टडी हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में की, इन्हीं चार्जेस की मोशन में स्टडी हम करेंगे करंट या इलेक्ट्रिसिटी में। अब मेरे बच्चे अगर मैं बात करूं the study of charges in motion की, सो मैंने कहा सपोज मैं ये कर लेता हूं। अब देखो मुझे चलिए छोटी सी एग्जांपल दो यार, ये पानी का पाइप है, सपोज ओहम लॉ ने यही बताया था, ये पानी का पाइप है, ये पानी का पाइप आपके पास ए से बी, इसमें वाटर लेवल बिल्कुल सेम लेवल पे मौजूद है। आप ये समझ लें कि इसमें चार्जेस हैं and they are at same level. उस लेवल को हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं। आप पानी को एक जगह से दूसरी जगह फ्लो करना चाहते हो तो एक सिरे को थोड़ा सा ऊंचा रखना पड़ेगा और दूसरे को थोड़ा सा नीचे, तब जाके चार्जेस मूव करेंगे हाई से लो की तरफ। अगर मेरे पास ये बोर्ड मार्कर है, मैं इसको ड्रॉप करता हूं, ये नीचे की तरफ जाता है हाई से लो की तरफ। फिर आप लोगों ने यह भी देखा होगा कि अगर किसी इंसान को करंट लग जाता है तो हम लोग उसको जमीन में दबा देते हैं, क्योंकि सारा चार्ज जमीन में क्या हो जाता है, जीरो। पोटेंशियल की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो। अब इन सारी बातों का मतलब क्या है? अब मेरे बेटे, मेरे पास एक मेटल है, मैंने कहा मेटल में होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स। अब मैंने इस मेटल वायर का कनेक्शन कर दिया एक तरफ से बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, या सपोज ये कर लूं कि ये मेरे पास बैटरी है और ये जो लाइन है ये रिप्रेजेंट कर रही है मेरे पास एक कंडक्टर को। किसको रिप्रेजेंट कर रही है? एक कंडक्टर को। बैटरी के अंदर होती है ईएमएफ, जो कि हम इस टॉपिक में भी पढ़ेंगे। बैटरी का ये टर्मिनल जिसको आप पॉजिटिव कहते हो इसको हाई माना जाता है। बैटरी का ये टर्मिनल जिसको हम नेगेटिव कहते हैं इसको लो माना जाता है। हाई टर्मिनल पॉजिटिव हमारे पास हाई है, नेगेटिव हमारे पास लो है। अब मेरी जान, चार्जेस ने जो कि इसके अंदर मौजूद है कंडक्टर के अंदर, मैंने कहा कंडक्टर्स की बात करें तो कंडक्टर में सबसे बेस्ट एग्जांपल हम हमेशा मेटल्स की देते हैं, और मेटल की खूबसूरती ये है कि उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर मैं आप लोगों को बहुत ही स्मॉल लेवल पे ले जाके बात करूं, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स इतनी तेजी से मूव कर रही होती हैं जितनी तेजी से हमारी सराउंडिंग में गैस के मॉलिक्यूल्स मूव कर रहे होते हैं। अगर मैं कहूं कि इनकी speed several hundred kilometre per second होती है, रैंडम मोशन होती है और इनकी speed several hundred kilometre per second. तो सबके जहन में ये सवाल आता है कि सर अभी आप ये बात कर रहे थे कि अगर चार्ज मूव करेंगे तो करंट पैदा होगा, आपके हाथ में घड़ी बंधी हुई है, इसके अंदर ये मेटल है, मेटल के अंदर कंडक्टर है, कंडक्टर में फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो भाईजान करंट क्यों नहीं पैदा हो रहा? अगर मोशन कर रहे हैं तो फिर करंट पैदा क्यों नहीं हो रहा? इसकी रीजन ये है मेरा बेटा कि आपके पास जब रैंडम मोशन होती है, जितने इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट से राइट गए उतने इलेक्ट्रॉन राइट से लेफ्ट आए, एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में मोशन नहीं हो रही, दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट करते हैं और करंट हमेशा जीरो रहता है और टोटल चार्ज भी हमेशा जीरो रहता है। ये कॉन्सेप्ट आपके सेकंड ईयर के, लेकिन सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपका माइंड क्लियर रहता हो जाए। जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी या करंट का चैप्टर पढ़ाया जाता है तो बच्चों के जहन में बहुत सारे सवालात होते हैं जो सारे इसी चैप्टर में पूछने होते हैं। करंट पैदा हुआ, किस तरह पैदा हुआ, कहाँ से आया, कैसे नहीं हुआ, ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी, बट स्टेप बाय स्टेप। अब मेरी जान, जब मैंने इन फ्री इलेक्ट्रॉन्स को जो रैंडमली मूव कर रहे थे, मैंने उनको एक डायरेक्शन दे दी कि आपने पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाना है, तो चार्जेस मूव करेंगे फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव। आप यही कह सकते हैं कि ये बैटरी के वोल्टेज इसको धक्का लगा रहे हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन की मजबूरी है अब कि अब वो अपनी रैंडम मोशन से किस में आगे, एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में, और वो डायरेक्शन क्या है, पॉजिटिव टू नेगेटिव। लेकिन अगर मैं प्रैक्टिकली हकीकत में देखूं, कन्वेंशनली पॉजिटिव टू नेगेटिव लिया जाता है। कन्वेंशन का मतलब यही कह सकते हो जिस तरह शादी में मेहंदी की रस्म पहले आ जाना एक कन्वेंशन है। कन्वेंशन हम अपनी ज़िंदगी में अडॉप्ट किस तरह करते हैं कि राइट साइड पे अगर ओरिजिन की वैल्यू एक्स की है तो वो पॉजिटिव और लेफ्ट पे है तो नेगेटिव। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो नहीं है। हमने कन्वेंशन अपनी आसानी के लिए बनाई होती है। जैसे मैं ये कहता हूँ कोई भी चीज़ ग्रेविटेशनल फील्ड में हाई से लो की तरफ जाती है, सिमिलरली मैंने कह दिया कि चार्ज भी किससे जा रहा है, positive to negative. But practically हकीकत में इलेक्ट्रॉन मूव करता है नेगेटिव टू पॉजिटिव, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव है, पॉजिटिव इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। लेकिन कन्वेंशनली हम क्या कहते हैं, कैसे जा रहा है, पॉजिटिव टू नेगेटिव। तो हम अपनी बुक्स में कन्वेंशन करंट की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? कन्वेंशन की, ताकि हमारे लिए समझना क्या हो जाए, आसान। और जहां पे इलेक्ट्रॉनिक की बात करनी सिर्फ उलट लगा देना होता है कि इसमें उलट इसका ये होगा कि नेगेटिव से पॉजिटिव जाएगा, डेड सेट। अब मेरी जान यहां पे देखो, मैं डेफिनेशन लिख रहा हूं। रेट, रेट का वर्ड जब भी आता है आपके जहन में जो चीज आनी चाहिए वो टाइम है। टाइम के लिहाज से किस चीज में तब्दीली आ रही है वो देखो। Rate of flow of charges, rate of flow of charges called electric current. क्या नाम देते हैं मेरा बेटा उसको? इलेक्ट्रिक करंट का नाम, called electric current. Rate of flow of charges is called electric current. कितने टाइम में कितना चार्ज फ्लो करेगा फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव। इस चीज को क्या नाम देते हैं? इलेक्ट्रिक करंट का। अगर मैं चार्ज को क्यू से रिप्रेजेंट करूं, so delta Q over delta T is equal to I. ये कैपिटल I का साइन सिंबल यूज किया जाता है करंट को रिप्रेजेंट करने के लिए। किसको रिप्रेजेंट करने के लिए? करंट को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब सबके जहन में ये सवाल आएगा, आना भी चाहिए कि अब इलेक्ट्रॉन किस स्पीड से मूव कर रहे होंगे। पहले तो रैंडमली मूव कर रहे थे, जहां दिल किया इधर उधर जैसे मूव किया मूव कर रहे हैं। उस रैंडम स्पीड वो सेवरल हंड्रेड किलोमीटर पर सेकंड थी कि अगर उससे कोई गाड़ी चलाई जाए वो हंड्रेड किलोमीटर का डिस्टेंस सिर्फ एक सेकंड में ट्रेवल कर ले, इतनी स्पीड थी। अब जब आपने एक तरफ से पॉजिटिव और दूसरी तरफ से नेगेटिव, एक सिरा ऊंचा दूसरा नीचे रख दिया है, तो अब इलेक्ट्रॉन ने जाना है पॉजिटिव टू नेगेटिव, वो रैंडम नहीं जा सकता। तो उसको क्या करना होगा? जब ये इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे तो वो अपने ही कंडक्टर के अंदर मौजूद जो एटम्स हैं उनके साथ जाके टकरें खाएंगे, टक्कर खाएगा लेकिन उसने जाना फिर भी सीधा है, तो वहां से वो ड्रिफ्ट होके जहां से उसको वेलोसिटी मिलेगी, ऐसे गया आगे कंडक्टर है, ड्रिफ्ट होके ऐसे जाएगा, फिर आगे कंडक्टर है, ड्रिफ्ट होके जहां से रास्ता मिलेगा ड्रिफ्ट करता करता कहां जाएगा? पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। अब इस वेलोसिटी को कहा जाता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। गाड़ी में भी ड्रिफ्टिंग करते हैं आप, इसे क्या कहते हैं मेरा बेटा? Drift velocity. ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी हो जाती है इसकी एवरेज वेलोसिटी, क्या बन जाती है? एवरेज, और वो होती है ओनली टेन रेज की power minus three metre per second. Several hundred kilometre per second से आप कहां पे आ गए? टेन रेज की power minus three metre per second. Punjab की एक बुक में टेन रेज की पावर माइनस सिक्स लिखा हुआ है, केपी के में टेन रेज की पावर माइनस थ्री लिखा हुआ है, तो आप यही समझ लो कि टेन की पावर माइनस में आ जाती है। कहां से हंड्रेड किलोमीटर पर सेकेंड, तो आप बहुत कम वैल्यू, क्यों? बार बार उसको किसका सामना करना पड़ रहा है? रेजिस्टेंस का। उससे पहले तो ऐसे जैसे जैसे उसका दिल किया वो क्या कर रहा है मेरा बेटा? मूव कर रहा है। तो ये सारी चीजें कुछ आपकी बुक में सिर्फ ये लिखा है, ये लिखा है, ये सारी इसलिए बता रहा हूं ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और ये पहला चैप्टर या पहला टॉपिक या पहला लेक्चर किसी भी चैप्टर का जब भी होता है आप उसे डोज ही समझा करें कि हमने इस पूरे चैप्टर में एक्चुअली करना क्या है। ठीक हो गया मेरा बेटा। अब मेरी जान, अगर मैं इसका यूनिट एनालिसिस करता हूं, इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट कूलम है, टाइम का यूनिट क्या होता है? सेकंड। अगर मैं कहूं कि अगर एक कूलम चार्ज एक सेकंड में ट्रेवल करता है जो करंट प्रोड्यूस होगा वो वन एम्पेयर होगा। कितना करंट पैदा होगा मेरा बेटा? वन एम्पेयर। एम्पेयर जिस तरह फैराडे एक बड़ा यूनिट था, एम्पेयर भी एक बड़ा यूनिट है। आपने अपने चार्जर्स वगैरह के ऊपर भी मिली एम्पेयर, नैनो एम्पेयर या माइक्रो एम्पेयर में वैल्यूज लिखी हुई नज़र आएंगी। अच्छा, ये तो सिंपल डेफिनेशन आ गई, what is electric current. अभी मैंने एक कन्वेंशन का लफ्ज़ बोला था बेटे, हकीकत में जो करंट पैदा होता है उसको इलेक्ट्रॉनिक करंट कहते हैं। मतलब हकीकत में जो डायरेक्शन ऑफ the current है उसको क्या कहा जाता है? Electronic current. अदरवाइज जो हम पॉजिटिव से नेगेटिव की बात करते हैं उसे क्या कहते हैं? Conventional current. तो मैं करंट को दो कैटेगरीज में डिराइव कर रहा हूं, ध्यान से देख लो मेरा बेटा, उसके बाद बुक देख लेना। कन्वेंशनल करंट और दूसरा मेरी जान मेरे पास आ जाता है इलेक्ट्रॉनिक करंट। अब मेरे बच्चे, अगर मेरे पास करंट है due to flow of positive charges, हालांकि पॉजिटिव चार्ज प्रैक्टिकली देखा जाए तो न्यूक्लियस में बाउंड होता है ना, वो तो मूव नहीं करता, बट हम अगर सपोज कर लें तो इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? Convention. Current due to flow of positive charges, current due to flow of positive charges from positive terminal to negative terminal of the battery और the cell, कोई भी सोर्स होगा, फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, या फिर लिखेंगे from high to low potential, from high to low potential, from high to low potential. इसको मेरा बेटा हम नाम देते हैं कन्वेंशनल करंट का। अगर मेरी जान हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक करंट की, so the current due to flow of negative charges from low potential to high potential, current due to flow of negative charges, current due to flow of negative charges from low potential to high potential, from low potential to high potential is called electronic current, is called electronic current. मैं इसको दोबारा से थोड़ा सा समरी इसकी रिपीट कर देता हूं। The rate of flow of charges is called electric current. इसको हम इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। कितने टाइम में कितना चार्ज फ्लो कर रहा है। और फिजिक्स की वो ब्रांच जिसमें चार्जेस को स्टडी किया जाए इन मोशन, इसको मेरी जान हम नाम देते हैं इलेक्ट्रिसिटी, करंट इलेक्ट्रिसिटी या करंट का। ठीक है, करंट की डेफिनेशन आ जाए तो आपने ये लिखनी होगी।
एम्पेयर के नाम से इसका यूनिट रख दिया गया ampere. Rate of flow of charges, symbol है करंट का कैपिटल I. Charge के लिए आपकी बुक में डेल्टा क्यू स्मॉल भी लिखा होता है, डेल्टा क्यू कैपिटल भी लिखा होता है। So rate of flow of charge, कितना चार्ज कितने टाइम में पॉजिटिव टू नेगेटिव फ्लो कर रहा है, उसको मेरा बेटा हम नाम देते हैं इलेक्ट्रिक करंट का। क्या नाम देते हैं मेरे बेटे? इलेक्ट्रिक करंट का। अब मेरी जान, अगर मैं बात करूं कि कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होंगे एक एम्पेयर करंट बनाने के लिए, ये सिर्फ कॉन्सेप्ट है, बता रहा हूं मेरे बेटे। आपका चार्ज क्वांटाइज्ड फॉर्म में होता है, सुना ही होगा, Q is equal to N E. Partial नहीं होता, आधा चार्ज कभी भी नहीं होता, क्वांटाइज्ड होता है, one E, two E, three E, four E, चार ई, पांच ई, दस। कभी हाफ इलेक्ट्रॉन आपने कभी भी किसी बुक में नहीं सुना होगा। मेरे बच्चे, एक अगर मैं लिख लूं वन, एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है ना, वो होता है 1.6 मल्टीप्लाई बाय टेन रेज पर माइनस नाइनटीन कूलम। एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है? 1.6 टेन रेज की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। एक इलेक्ट्रॉन पे, एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज है? 1.6 टेन रेज पर माइनस नाइनटीन कूलम। तो मुझे यह बताओ, एक कूलम चार्ज बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होंगे? भाई 1.6 टेन रेज पर माइनस नाइनटीन कूलम चार्ज है एक इलेक्ट्रॉन पे, तो कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चाहिए होंगे एक कूलम चार्ज बनाने के लिए? आप उसको डिवाइड कर दोगे। जब मेरा बेटा डिवाइड करेंगे तो आपको ये बात पता चलेगी कि Q की वैल्यू एन ई जिसे हम लिख रहे हैं, एन ई आपके पास आता है 6.25 मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर 18। कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? 6.25 मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स, टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन। एन आपने कैलकुलेट करना है, Q को E पे डिवाइड कर देना है। जब वन को इस पे डिवाइड करोगे तो आंसर ये बनेगा छह अशारिया दो पांच ज़रब दस की पावर एट, एटीन इलेक्ट्रॉन। अब ये देखो, दस की पावर अट्ठारह का मतलब मिलियन ट्रिलियन करोड़ों अरबों में चला जाता है कि इतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो क्या बनेगा? एक कूलम चार्ज ओनली। अब जरा गौर करो यहां पे, अगर मैं यहां पे वन कूलम की जगह पे लिखता हूं 6.25 मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स, इतने इलेक्ट्रॉन्स अगर एक सेकंड में ट्रेवल करें तो सिर्फ कितना करंट एम्पेयर होता है? वन एम्पेयर। इसलिए मैंने कहा था ये बहुत बड़ा यूनिट है। ठीक हो गया मेरे बच्चे? अब खुद बताओ, अब बड़े ना मासूमाना अंदाज में बड़े बच्चे पूछते हैं, सर ये करंट में जब डायरेक्शन है तो इसको आपने ये डिराइव्ड क्वांटिटी क्यों नहीं कहा हुआ, मतलब इसको बेस क्यों नहीं कहा हुआ?
चार्ज आपके पास एक बेस क्वांटिटी है। जब चार्ज आपके पास बेस क्वांटिटी है तो दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, आईओटी से, तो उसको हमने बेस में क्यों रखा हुआ है? पढ़ा हुआ है ना क्वेश्चन तो ज़हन में यही आता है ना, why charge is a base quantity. मेरा बेटा बेस क्वांटिटी में वो क्वांटिटीज ली जाती हैं जिनको मेजर करना, काउंट करना आसान हो। चार्ज एक कूलम निकालना आसान है as compare to number of electrons. इसलिए आपके पास, आपने सुना होगा मेरा बेटा कि चार्ज डिराइव्ड क्वांटिटी में आता है, इलेक्ट्रिक चार्ज आपके पास डिराइव्ड क्वांटिटी में आता है, और उसका जो फ्लो है, देखो एक चार्ज को निकालने के लिए 6.2518 इलेक्ट्रॉन चाहिए, जिनको काउंट करना हमारे लिए क्या है, मुश्किल है, इसलिए हम इसको क्या मानते हैं, डिराइव्ड। बेस के लिए तो चीजें क्या होनी चाहिए, आसान। उसका जो फ्लो है उसको मेजर करना क्या था, आसान, इसलिए करंट आपके पास एक बेस क्वांटिटी, हालांकि इन दोनों से मिलकर बना हुआ है, लेकिन चार्ज आपके पास एक डिराइव्ड क्वांटिटी, हालांकि वो सिंगल क्वांटिटी है। क्लियर हुई ये बात? क्यों इलेक्ट्रिक करंट एक बेस क्वांटिटी है? क्योंकि उसको मेजर करना क्या है, आसान। Rate of flow of charge निकालना आसान था, फ्लो इफेक्ट निकालना आसान था एज कंपेयर टू this कि आप नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालो। ठीक है मेरा बेटा, इसलिए वो एक डिराइव्ड क्वांटिटी है और करंट एक बेस क्वांटिटी है। एम डी कैट और रीटा का क्वेश्चन था, पढ़ाते हुए इसलिए याद आया ताकि आप लोगों को उस वक्त तक पहुंचते हुए कोई तकलीफ ना हो। ठीक है मेरा बेटा, so wish you good luck. अगर इसके बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग भी जो लेक्चर सुन रहे हैं आप कमेंट करके पूछ सकते हैं किसी भी किस्म का कोई क्वेश्चन। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो M Ahmad Nazeer चैनल को, M Ahmad Nazeer चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।